कोई माइनर बच्चा जिसकी उम्र सात साल या सात साल से कम की है और कोई ऐसा आदमी जिस जो कि दिमागी रूप से सही नहीं है, अगर वो आपके ऊपर इमीडिएट अटैक करता है तो आपके पास उस समय क्या राइट है? आज जानेंगे हम इस वीडियो में यही कि कोई माइनर बच्चा और जो दूसरा कि जो आदमी दिमागी रूप से सही नहीं है वो आपके ऊपर अटैक करता है तो आपके पास क्या राइट है। तो welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसे हैं कैसे नहीं। तो चलिए, आप लोग कमेंट नहीं करते, रिक्वेस्ट है कुछ ना कुछ कमेंट करिए ताकि मुझे पता चले कि हाँ मेरी वीडियो जो देख के जा रहा है वो क्या सोच रहा है, क्या समझ रहा है, वो एटलीस्ट आप लोग बताइए, मुझे पता चलना चाहिए। एक रिव्यू ज़रूर दीजिएगा कि हाँ मुझे इस तरीके से पता चलना चाहिए कि मैं जो चीज़ आप लोगों के सामने रखना चाह रही हूँ, जो चीज़ दिखाना चाह रही हूँ अपने वीडियो के थ्रू, वो सही है या नहीं है, मुझ पे कैसे और इम्प्रूवमेंट करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। ये आप अगर एक रिव्यू देते रहेंगे वीडियो देखकर तो मेरे लिए अच्छा होगा, मेरे इम्प्रूवमेंट के लिए अच्छा होगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। Section 98 को जानेंगे हम, क्या कहता है Section 98, बहुत ही अच्छे से समझेंगे इसको। अगर उससे पहले आपने Section 96 और 97 को नहीं समझा है तो ज़रूर उसको देखिएगा, मैंने वीडियो डाल रखी है, उसको देखिएगा, तब ये वीडियो आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। Section 98 क्या कहता है? कोई बच्चा है जिसकी उम्र सात साल या सात साल से कम की है, उसने कोई अपराध कर दिया आपके साथ, तो आपके पास क्या वहाँ पर भी Private defence है? जी हाँ, बिल्कुल है। अपने Private defence में आप बच्चे के ऊपर भी उतना अटैक कर सकते हैं, उतना असॉल्ट कर सकते हैं जितना कि उस बच्चे ने आपके साथ किया है। ध्यान रहे, मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि सफिशिएंट आपको अटैक करना है, सफिशिएंट हार्म देना है जितना कि सामने वाले ने दिया है। वो सेम बात बच्चे के साथ भी होती है। दूसरी चीज़ यही सेक्शन करता है, क्या कोई ऐसा आदमी जो कि दिमागी रूप से पूरा उसका दिमाग काम नहीं करता, वो सोचने समझने की शक्ति उसके पास उतनी अच्छी नहीं है, तब वो कोई अटैक कर देता है आपके ऊपर, असॉल्ट कर देता है, तो क्या क्या आपके ऊपर उस समय भी राइट है? जी हाँ, तो आपके पास उस टाइम भी राइट है। आप बिल्कुल उस आदमी के ऊपर अपनी बचाव में जितना वो आपके ऊपर अटैक कर रहा है, बिल्कुल आप भी उस पर अटैक कर सकते हैं। तो अगली वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो इस वीडियो में मैं अगेन बता दूं आप लोगों को कि जितना सामने वाले ने आपके ऊपर अटैक अटैक किया उतना ही आपको उस पर अटैक करना है। एक्सेसिव हार्म नहीं देना है कि आपको किसी ने थप्पड़ मारा है जस्ट एक, तो आप लात घूसे मार रहे हो, बिल्कुल नहीं करना है ये। जितना आपके ऊपर हार्म पहुंची है उतना ही हार्म आपको देना है, उससे ज़्यादा नहीं देना है। तो नाइन्टी एट नाइन्टी एट सेक्शन बस यही बात करते हैं। और एक चीज़ और ध्यान रहे, अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है, ये सेक्शन जो Private defence की बात करते हैं किसी के ऊपर भी आप अप्लाई करते हैं तो दो चीज़ बिल्कुल ध्यान रखने की होती है कि आपके पास अगर सफिशिएंट टाइम है किसी भी पब्लिक सर्वेंट की सहायता लेने की, हेल्प लेने की, कि हाँ आप जैसे पुलिस के पास जा सकते हैं, आपके पास टाइम है, आपको लगता है कि पुलिस के पास जाने का मेरे पास समय है, तो कानून को अपने हाथ में ना लेकर आप पुलिस की हेल्प ले सकते हैं। पुलिस आप लोगों के लिए ही बनी है। तो दूसरी बात ये होती है कि आप, मैंने बता दिया एक्सेसिव हार्म नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं। तो बस इस सेक्शन में इतना ही। अगला सेक्शन जो मैंने कवर किया वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वैसे मैं बता चुकी हूँ अगले सेक्शन में जो बात कही है वो मैं अगली दो और ये तीसरी वीडियो तक मैं बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी बता देते हैं क्योंकि एक चीज़ आप लोगों को उसमें और एक्स्ट्रा ऐड है जो कि ध्यान में रखना है। कभी भी कोई भी पब्लिक सर्वेंट के ऊपर अगर वो लॉफुली बाउंड है अपना एक्ट करने के लिए, तो आप उसके ऊपर Private defence यूज़ नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि वो लॉफुली अपने काम को बाउंड है करने के लिए। और ऐसा रेयर ही केस में देखा जाएगा कि पब्लिक सर्वेंट या कोई पुलिस ऑफिसर अपने पावर का मिसयूज़ करता है। अगर करता है तो वो अलग बात है, लेकिन अगर वो अपनी ड्यूटी में है तो आपके पास उस केस में राइट नहीं होता है। और बाकी बातें सेम हैं जो मैं बताती आई हूँ कि आपको अगेन रिपीट कर रही हूँ, आपको किसी के ऊपर एक्सेसिव हार्म नहीं पहुँचाना है। किसी ने आपको लात घूसे मारे हैं सिर्फ, तो ऐसा नहीं है कि आप उसको गन ले लें या नाइफ़ ले लें और सीधा जान से मार दें, कतई नहीं करना होता है, यहाँ आपको डिफेंस नहीं मिलेगा। दूसरी चीज़, अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है किसी भी पब्लिक सर्वेंट की हेल्प लेने की, तो आप वहाँ जाके पहले पब्लिक सर्वेंट को बोल सकते हैं कि हाँ मेरे पास, मुझे ऐसा ऐसा डर है, जो भी जैसा भी है आपको लगता है, तो आप वहाँ बता सकते हैं। तो बस यही बात कह रखी है Section 99 में। तो आज मैंने कवर किया Section 98, 99। आपको अगर कुछ पूछना हो, कोई बात नहीं समझ में आई है या कुछ बताना हो मेरे रिगार्डिंग, तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन आप लोगों का ही होता है, वहाँ पे बता दीजिए। कमेंट ज़रूर करिएगा क्योंकि कमेंट के थ्रू मुझे समझ में आएगा कि मुझे मेरे ऊपर क्या काम करना है और आप लोगों की डिमांड क्या है मेरे थ्रू। तो बस कमेंट ज़रूर करिए। आज की वीडियो में इतना ही। खुश रहिए, मस्त रहिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है तो उसको भी समझेंगे, सीखेंगे। तब तक आज की वीडियो में इतना ही।